Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। आप सभी के लिए परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बख्शे, आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएं और आप सभी के घरों में खुशियां ही खुशियां आएँ। और अभी मैंने अपने प्यारे से गोविंद को जगाया है, तो गोविंद तो अभी अपने अंदर बेड पर ही बैठे हुए हैं। तब तक मैं उनके स्नान की तैयारी कर लेती हूँ। तो पानी गर्म करके ले आई हूँ और दूध गर्म करने के लिए मैंने गैस पे रख दिया है। गैस का फ्लेम मैंने लो किया हुआ है कि धीमी आंच पे दूध गर्म हो जाएगा। तब तक मैं यहाँ पर अपने प्यारे से गोविंद के लिए ड्रेस वगैरह चुन लेती हूँ कि गोविंद को आज कौन सी ड्रेस पहननी है। तो उसी की तैयारी मैं यहाँ पर कर रही हूँ। सब सामान यहाँ पर निकाल के रख दूँगी और जो पात्र है जिसमें गोविंद को स्नान कराना होता है उसमें मैं हल्दी से ओम श्रीमन नारायण श्री राधे इस तरह से बना दूँगी और फिर उसके बाद मैं गोविंद को स्नान करवाऊँगी। स्नान करवाने के बाद फिर उनको तैयार करके आरती होती है, आरती के बाद फिर भोग लगाती हूँ। तो ये सारा काम मैं अपना करके और फिर लग गई हूँ रसोई के काम में। और आज कमर में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, किसी किसी दिन तो बहुत ज़्यादा होता है, वैसे तो अब ये परमानेंट ही रहने लग गया है। और किसी किसी दिन इतना हो जाता है कि खड़ा होना मुश्किल हो जाता है। और आज कुछ ऐसी हालत हो रही थी, तो फिर मैंने सोचा कि अब मैं और ज़्यादा देर तक खड़ी रहूँगी ना तो फिर और ज़्यादा दर्द हो जाएगा, तो क्यों ना मैं बैठ के कर लेती हूँ। तो मैंने यहाँ पर कुर्सी रख ली है और सब्ज़ी काट रही हूँ और सुबह के खाने में बनाऊँगी भिंडी की सब्ज़ी, तो उसी को मैं यहाँ पर काट रही हूँ। कढ़ाई वगैरह मैंने तैयार करके रखी हुई है, फिर साथ के साथ सब्ज़ी में छोंक लगा दूँगी। आटा मैंने परात में डाल के रखा हुआ है, फिर सब्ज़ी बनेगी तब तक आटा वगैरह लगा के तैयार कर लूँगी। थोड़े से बर्तन हैं उनको साफ़ कर दूँगी। हालांकि जैसे खाना खाने के बाद के जो बर्तन होते हैं ना वो अनुज साफ़ कर देता है, लेकिन फिर ये है कि सुबह के चाय के हैं, किसी के दूध के हैं, दही के हैं, काफ़ी सारे हो जाते हैं इस टाइम तक भी। और ये वाले भी और खाना खाने के बाद के भी अगर एक साथ इकट्ठे होते हैं ना तो दोनों सिंक फुल हो जाती हैं। और इतने बर्तन देख के तो अनुज घबरा जाता है कि मम्मी बहुत ज़्यादा है, इतने मेरे से नहीं हो पाएंगे। तो ये जो पहले वाले होते हैं ना इनको मैं आधे को पहले ही साफ़ कर देती हूँ। और अभी यहाँ पर विशाल कुछ बात कर रहा था मेरे से, मैं उसी को कुछ बता रही थी कि ऐसे नहीं, आप ऐसा कर लो, मैं अभी अपना खाना बना लेती हूँ। तो लो भाई, रसोई के काम को निपटा देती हूँ। और फिर जैसे जो ऑर्डर वगैरह आए हुए हैं, जिसका जो सामान निकाल के रखना है वो निकाल दूँगी। विशाल के पापा जी अपना एड्रेस लिख रहेंगे। कुछ मैंने पहले निकाल दिया था, जो रात में ऑर्डर कंप्लीट हो गए थे ना, वो मैंने जो है सुबह पहले निकाल दिया था लाला को जगाने से पहले। तो उनको तो विशाल के पापा जी इस टाइम पे पैक कर रहे हैं बैठे हुए कि खाना बनाओ, तब तक मैं अपना पैकिंग का नाम काम निपटा लेता हूँ। और फिर जैसे इस टाइम पे मैसेज आ रहे हैं और खाना बनाऊँगी तब तक बाद में आएँगे, वो सब रिप्लाई मैं रसोई के काम से फ्री होके और बाद में देती हूँ। जितने ऑर्डर आते हैं फिर उनका सामान निकाल देती हूँ। और फिर आज तो मुझे कपड़े भी प्रेस करने हैं, देखूँगी किस टाइम पे मुझे फ़ुर्सत मिलेगी, किस टाइम पे नहीं मिलेगी, क्योंकि कुल मिला के छोटे मोटे काम ऐसे होते हैं कि ख़त्म नहीं होते हैं, सारा दिन लगे रहो। और कहते हैं भाई करने वाले को तो काम बहुत है और ना करने वाले को तो ऐस भी बहुत होती है। और अभी रसोई के काम की मैंने ये क्लिप निकाली थी और उसके बाद तो फिर मैं ऐसा काम में बिजी हुई व्हाट्सअप के में, कोई भी बीच में क्लिप निकालना याद ही नहीं रहा। और ये है शाम के सवा चार बजे का टाइम और मैं अभी बैठी हूँ प्रेस करने के लिए। एक बार तो मन में ये आया था कि मैंने एक सैंपल बना के रखा हुआ है, पहले मैं उसकी वीडियो बना लेती हूँ, लेकिन फिर सोचा कि दो दिन पहले मशीन लगाई थी और मेरे ये जो कपड़े हैं ना, ये कुर्सी पर रखे रखे ही मैले हो जाएँगे। और वाइट कपड़े तो ऐसे ही होते हैं कि थोड़ी बहुत धूल मिट्टी ऊपर जम जाती है, फिर वो मैले ही दिखने शुरू हो जाते हैं। तो तीन तीन चार चार दिन तक तो कपड़े मेरे से कुर्सी पर बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होते हैं। जो तय लगाने वाले थे ना, वो तो मैंने पहले ही अलमारी में सेट कर दिए थे, बट ये जो प्रेस करने वाले थे ना, ये मैंने कुर्सी पर रख दिए थे और परसों मैंने मशीन लगाई थी। तो परसों तो ये शाम तक कपड़े सूखे थे और कल मुझे टाइम नहीं मिला, कुछ तबीयत भी थोड़ी सी ठीक नहीं थी, थकावट बहुत ज़्यादा हो रही थी। तो फिर मैंने सोचा कि चलो देखो अगले दिन देखूँगी। और आज भी काम करते करते ना अब ये शाम के सवा चार बज गए। तो एक बार तो माइंड में यही आया था कि चलो जो मेरा सैंपल बना हुआ है ना, मैं उसकी वीडियो बना लेती हूँ। लेकिन फिर दिमाग में आया कि अगर मैं नीटिंग की वीडियो बनाने लग जाऊँगी तो उसमें मेरा एक डेढ़ घंटे का टाइम लगेगा और फिर तो कोई भी काम नहीं हो पाएगा। चलो देखा जाएगा, नीटिंग की जो वीडियो है वो जब बनेगी तब बनेगी। अभी मैं बैठ के सारे कपड़े प्रेस कर देती हूँ। तो अभी इसमें तीन ड्रेस मेरी हैं, तीन सूट और चार जोड़ी विशाल के पापा जी के कपड़े हैं।
और कुछ छोटे मोटे और कपड़े पड़े हैं तो इनको मैं प्रेस करके और निपटा देती हूँ। और मेरे प्यारे से गोविंद भी इस टाइम पे सोए हुए हैं। और आज मैं ना व्हाट्सअप का जो मैसेज वगैरह आए थे उनमें ऐसी बिज़ी हो गई थी कि लाला को मैंने थोड़ा लेट सुलाया था तो थोड़ा सा उनको लेट जगा दूँगी। तो पाँच बजे तक गोविंद को जगाना है तो तब तक होगा जितने कपड़े प्रेस हो जाएँगे, अगर कुछ बच जाएँगे तो फिर गोविंद को एक बार जगा के उनको भोग लगा के बाद में कर लूँगी। और वैसे ये है कि थोड़ा जल्दी जल्दी करूँगी ना तो हो जाएगा, पाँच बजे तक ये सारे कपड़े मेरे प्रेस हो जाएँगे। धीरे धीरे करके काम निपट ही जाता है। और फ्रेंड्स, आज मैंने कोई ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाई है, बस थोड़ा सा रूटीन आप सबके साथ शेयर किया है कि इसी वीडियो के बहाने आप सबसे मुलाकात हो जाएगी, आप सबसे मिलना हो जाएगा, कुछ बातें हो जाएँगी आप सबके साथ। तो आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय। खुश रहिए और आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। आप सभी को मेरी और मेरे गोविंद की तरफ से प्यार भरी राधे राधे।